Let's start with the name of Allah Almighty who created a man with a clot of blood. Assalamualaikum dear students, hopes you all are fine and enjoying your vocations. Now students, time for study. Focus, please focus on your study. Open your social study book and page number 2. Write day, date with beautiful writing. ठीक है? और अपने हाथ में सब बच्चे अपनी पैंसिल पर कर लें. रीडिंग के ओपर आप करेंगे ताके आपको पढ़ना और उसकी परनॉंसियेट आजाए. ठीक है? टूड़े दे टॉपिक इस जियोग्राफी. डू यू मीन, नो दे मीनिंग आफ जियोग्राफी? जियोग्राफी का मतलब होता है इल्म जियोग्राफिया. ठीक है? और आज हम करेंगे रीडिंग सबसे पहले है अर्थ इन स्पेस. आपको पता है कि हमारी जो जमीन उसको सियारा कहते हैं या सितारा? हंजी, शाबाश. जमीन जो है वो हमारी एक सियारा है. और आपको बचल ये भी बताना चाहिए कि वट इस दर डिफरेंस बिट्वीन प्लैनेंट एंड स्टार्स. ठीक है? प्लैनेट जो होते हैं सियारे जो होते हैं ये खुद की इनकी रोशनी नहीं होती है. जबके सितारों की अपनी वो बाइस सेल्फ रोशन होते हैं. उनकी कोई रोशनी वो किसी से नहीं लेते हैं. और सूरज जो है आसमान पे पूरी जो है हमारा सोलर सिस्टम है. उसमें एक सन वाहत सितारा है जिसकी खुद की रोशनी है. और हमारी जो जमीन है अर्थ है ये एक प्लैनेट है. ठीक है अगर हम जमीन को अपनी अर्थ को फूर एकुल पार्ट में डिवाइड करेंगे तो हमारी जो थर्ड उसके पार्ट है उस पे पानी है. और सिर्फ एक पार्ट पे जो है वो जिन्दगी है. उस एक पार्ट पे जिन्दगी क्यों है? इसलिए कि वहाँ पे हवा भी है और पानी भी. ठीक है? जो कि जानदार चीज़ों के लिए बहुत जरूरी है. ओके और पता है आपको जो थर्ड पार्ट पे पानी है वो उसमें पीने वाला बहुत कम है. और ये आम जो उसके लिए तो हम दूसरा पानी इस्तमाल कर सकते हैं. वो सॉल्टी है. लेकिन पीने में वो कभी भी इस्तमाल नहीं होता. ठीक है? अब हम मजीद जमीन के बारे में जानेंगे के हमारी अर्थ के साउथ में क्या है? नौर्थ में क्या है? वो मजीद जानेंगे रिडिंग के थूँ. ओके? लेट स्टार्ट रिडिंग. अब हमारी जमीन जो है वो खला में है. उसका क्या है? वो कैसे मूव करती है? ये सारी चीज़ें आपको इसमें पता चलेंगे. अर्थ is like a huge ball. हमारी जो जमीन है वो एक बहुत बड़ी गेंड की तरह है. हम इसको स्फियर बोलते हैं. ठीक है? इस नौट क्वाइट राउंड और इस फ्लैटन अट टॉप और बॉटम. ये बिल्कुल राउंड बॉल की तरह नहीं है. ये एग की सुरत में बेवजी है. ओवल शेप में है. ठीक है? ये उपर से और नीचे से हमवार है. ठीक है? अट नौर्थ एंड साउथ पूल. नौर्थ और साउथ पूल की तरह से. हंडर्ड ओफ यर्ज अगो, सेंकड़ो साल पहले, पीपल हैड वेरियस आइडियाज अबॉट अबॉट अइर्थ लोगों का जमीन के बारे में, जो थे मुक्तलिफ आइडियाज, ख्यालात रखते थे. कुछ लोगों का सोचना था, इक वस फ्लैट के ये बिल्कुल हमार है, जैसे हम बिल्कुल एक फ्लोर होता है ना, वैसे. Most believed, ज्यादा तर मानते थे, that the earth was at the center of the universe, के जमीन जो है, वो बिल्कुल universe, काईनात के बिल्कुल center में है. They thought, उनका मानना था, the sun and the planets, सूरज और तमाम जो planets है, move around the earth, वो अर्थ के गिद्ध मूव करते हैं. आपको पता है, के planets कितने हैं? How many planets are there? Yes, nine. Nine, nine में हम प्लोटो को consider करते हैं, सियारा, सियारा, बट वो क्या है, कि वो अपने orbit से, निकल के जमीन से, बहुत दूर जा चुक है, sun से, ठीक है, sun से वो बहुत दूर जा चुक है, इसलिए हम उसको कहते भी हैं और नहीं भी कहते हैं, ठीक है, today we know, अब हम जान चुके हैं, quite a lot about the earth, जमीन के बारे में बहुत सी information, इतनी researches होती है, all day, उसके तरू हमें बहुत सी जमीन के बारे में information पता चली है, the other planets, दूसे सियारों के बारे में भी, the sun, the stars and the space, सूरज के बारे में, सितारों के और खला के बारे में, astronauts have been into space, in spaceships, astronauts बच्चे बोलते हैं, जो आदमी ख अस्ट्रोनाट बोलते हैं, उर्दू में इसको कहते हैं, खलाबास, have been into space, in spaceships, वो spaceships के जरिये जाते हैं, ये आम एरो प्लेंज होते हैं, ये space तक नहीं जा सकते हैं, उनमें special जो machinery लगी होती है, जो उनको space बे लेके जाती है, man has even landed on the moon, यहां तक के आदमी ने चांद पर कदम रख दिया है, ठीक है, नील आमस्ट्रोंग जो पहला आदमी था, जिसने चांद पर कदम रखा था, वो मून पर भी पहुंच गया हैं लोग, इतनी तरकी हो चुकी है, इस फिल्ड में, machines called space props have been sent out into space to find out more about the universe, space props बच्चों बोलते हैं, उस machinery को, जो खलाबास जो हैं, व satellites, orbits go around the earth, satellites बोलते हैं, मुवासलती, जो सियारे उपर चोड़े जाते हैं ना, उनको, वो जमीन के बारे में, हमारी जो उपर जमीन के बारे में information है, वो जमीन, इदर नीचे तक भेजती हैं, pictures के थरू, और उसकी, जो हैं, वो signals के थरू, they receive and send radio and television signals, वो चीज़ें जो pictures हैं, वो signals हैं, वो उपर से catch करके, जमीन पे बेज़े जाते हैं, जिसके आते हैं, और radio, television के नश्रियात के थरू चलती है, net भी उसी के थरू, and gathered and send information, और information जो है, उसे हासल की जाती है, such as high quality images, जैसे के, मतलब बहुत बड़ी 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 जमीन की तसावीर, of space, खलासे खें जो जमीन की जो तीन तहें हैं, ठीक है, ती तरी लियर्स हैं, उनकी पिक्चर्स उपर से जमारी हमारी हमारी जमीन जो है, कैसी नजर आती है, some satellites images have been used to improve maps, उपर से बेजी गई कुछ सैटलाइट की तूरू से मदद से जो पिक्चर्स बेजी गई है, उसकी मदद से हमारे ज जहां तक, यहां तक खतम हो गई है, आपने बहुत अच्छे तरीके से रिडिंग को करना है, और जमीन के बारे में information हासिल करनी है, ठीक है, और एक प्यारी से तस्वीर, आपने खुदी बैठ के अपने दस्ते के उपर बनाएं, जमीन की layers को mention करें, ठीक है, और जमीन के बा लगाएंगे, day and date लगाएंगे, और with beautiful writing में, आप लोग solve करेंगे, उसका question number one, ठीक है, आपने लगा लिए, day and date, very good, अब हम करेंगे, question number one है, describe the shape of earth, हमारी जो जमीन है, उसकी shape कैसी है, what is this shape card, और इस shape को क्या कहते हैं, the earth is a sphere shaped huge ball, जमीन जो है, इसका अंसर है, sphere shape में एक बहुत बड़ी ball है, ठीक है, next questions अबने लिख लिए, good, this beautiful writing में, explain the difference between rotation and revolution, ठीक है, अब आपने मुझे difference बताना है, rotation और revolution में, ठीक है, अब मैं बताऊंगी, the earth spins or rotates from west to east on its axis, ठीक है, it is called rotation, and revolution क्या है, at the same time the earth is moving around the sun, this movement is called revolution, have you done it, आपने बहुत अच्छे तरीके से इसको लिखना है, और ये दोनों questions जो है, ये आपका homework भी है, इसको learn भी करना है, आपने oral और इसको लिख के, oral और written दोनों form में, इसको अच्छे तरीके से याद भी करना है, और इसको notebook पे लिखना भी है, ठीक है, okay, it's over now, thank you so much.